नमस्कार दोस्तों, मैं हूं MANOJ KUMAR और आज हम लोग बात कर रहे हैं Symbol के बारे में, ठीक है। तो Symbol में जो है अगर स्टार हमें लिखना है किसी भी excel शीट में, जैसे इस टाइप का स्टार है, तो ये स्टार जो है हम किस तरह से एंट्री करेंगे excel शीट में, ठीक है। तो उसके लिए जो है हमारे पास जो है किस तरह से ये काम करेगा, इसका क्या-क्या मेथड है। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ वाई यू ओ, ठीक है। मैं जहाँ पे लिखा हुआ है यू ओ, अगर आप इसको इंटर प्रेस करते हैं तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा गया, वाई ओ यू, मतलब क्या हुआ कि ये जो है ऑटो करेक्ट हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से ये किस तरह से काम करता है, क्यों ये ऑटो करेक्ट हो गया है, ठीक है, तो वो सभी देखेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे देखिए वाई यू ओ लिखा, ठीक है, मैं क्या लिखा वाई यू ओ, अगर इंटर प्रेस किया तो यहाँ जो है वो you automatic जो है स्पेलिंग करेक्ट होके आ गया है, ठीक है। तो ये सभी किस तरह से काम करता है पूरा डिटेल में बताने जा रहा हूँ, ठीक है। चलिए मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ अभी, क्या क्या है नहीं है सभी को, ठीक है। और मैं यहाँ पे आपको बात कर रहा हूँ Insert में Symbol स्टार, जैसे मुझे यहाँ पे स्टार चाहिए, ठीक है, तो किस तरह से लिखेंगे, तो उसके लिए जो है क्या है, अगर आप यहाँ पे Insert में जाओगे, ठीक है, किस में जाना है, Insert में, और Insert में जाने के बाद लास्ट ऑप्शन आता है यहाँ पे Symbol का, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे Symbol पे सेलेक्ट कर रहे हैं, क्लिक करेंगे, तो क्लिक करने के बाद जो है एक न्यू विंडो जो है ओपन हुआ है, ठीक है। अगर यहाँ पे न्यू विंडोज ओपन हुआ, ओपन होने के बाद यहाँ पे आप बेसिक लैटिन में जाएंगे, इसको क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आ जाता है आपको स्टार। अगर आप यहाँ पे प्रेस करेंगे और यहाँ पे Insert करेंगे तो ऑटोमेटिक जो यहाँ पे जो है Insert आ जाएगा। तो यहाँ पे स्टार ही नहीं, बहुत सारा Symbol है जो कि आप यहाँ से सेलेक्ट करके Insert कर सकते हैं। और जैसे भी आप यहाँ पे Insert किए तो यहाँ आपके रिसेंट यूज Symbol में जो वो Symbol यहाँ पे ऑटोमेटिक जो है आ गया है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे इसको क्लोज कर दे रहा हूँ अभी, तो देखिए यहाँ पे क्या हो गया, स्टार जो है आ, आ गया। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ स्टार को, ठीक है। तो किस तरह से यहाँ पे Symbol से आप एंट्री किए वो आप देख लीजिए। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे इसको आ गया है, ऑटोमेटिक क्लिक करेंगे, Insert करेंगे, तो क्लोज करेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिक आ गया है, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे कुछ सेंटेंस लिखूं और लिखने के बाद जो ऑटोमेटिक स्टार आ जाए, उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे होम टैब में जाएंगे, ठीक है। होम टैब में जाने के बाद यहाँ पे excel ऑप्शन आता है, ठीक है। Excel ऑप्शन में आप जाइए, excel ऑप्शन में जाने के बाद जो है यहाँ पे एक क्या ऑप्शन है, Proofing, ठीक है। यहाँ पे Proofing आ रहा है, Proofing पे क्लिक कीजिए, ठीक है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट है ऑटो करेक्शन ऑप्शन। क्या है, ऑटो करेक्शन ऑप्शन। अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे ऑटो करेक्शन ऑप्शन में, ठीक है, तो एक न्यू विंडोज आ गया यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे है रिप्लेस विथ, रिप्लेस विथ, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, ठीक है, स्टार, एस टी ए आर, ठीक है, स्टार लिख के इसको ब्रैकेट क्लोज कर दिया। और स्टार लिखने के बाद क्या आना चाहिए मुझे, मैं मुझे Symbol आना चाहिए, स्टार का Symbol, मैं यहाँ पे स्टार डाल दिया हूँ, ठीक है।
क्या आना चाहिए, स्टार लिखने के बाद स्टार का Symbol आना चाहिए। मैं यहाँ पे ऐड कर दे रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ, ऐड कर दिया, ठीक है। जैसे ही ऐड कर दिया तो यहाँ पे स्टार का Symbol में आ गया है और आप इसको ओके कर दीजिए, ठीक है, इसको भी ओके कर दीजिए। तो यहाँ पे अभी देखिए क्या होगा, यहाँ पे मैं लिखूंगा, क्या लिख रहा हूँ, S T A R, bracket close किया, ठीक है, स्टार लिखा। स्टार लिखने के बाद मैं यहाँ पे इंटर जैसे ही प्रेस करूंगा तो देखिए ऑटोमेटिक जो है आपको स्टार आ जाएगा। कैसे किया, यहाँ पे देखिए मैं क्या लिख रहा हूँ, यहाँ पे लिख रहा हूँ एस टी ए आर, ठीक है, स्टार लिखा और इंटर जैसे प्रेस किया तो आपका स्टार के बदले जो है आपका स्टार का Symbol आ गया है, ठीक है, करेक्ट। इसी तरह से यहाँ पे जो है वाई यू ओ, मैं यू आई ओ यू लिख रहा हूँ, इंटर प्रेस कर रहा हूँ तो यू आ रहा है। क्यों आ रहा है यू? क्योंकि आपने क्या किया है, यहाँ पे अगर आप जाएंगे excel ऑप्शन में, ठीक है, excel ऑप्शन में Proofing में जाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पे ऑटो करेक्ट में जाएंगे, ऑटो करेक्ट में यहाँ पे आप वाई यू ओ, ठीक है, देखिए यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे एडेड है, क्या एडेड है, वाई यू ओ। अगर आप वाई यू ओ लिखेंगे तो आपको क्या आएगा, वाई ओ यू, करेक्ट है, ठीक है। इसी तरह वाई टी ओ यू लिखे, वाई टी ओ यू लिख रहे हैं तो यू ही आएगा, ठीक है। मैं लिख के दिखाता हूँ वाई टी ओ यू, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या आएगा, क्या लिख रहा हूँ, वाई टी ओ यू, ठीक है। देखिए ऑटोमेटिक जो है क्या आ रहा है आपको, यहाँ पे यू ही लिख के आ रहा है, करेक्ट है, ठीक है। तो ये सभी है किसका कमाल है, Auto Correct Options का कमाल है, ठीक है। क्या किया, स्टार लिखने के बाद S T A R star लिखा, Insert प्रेस किया तो क्या आ गया यहाँ पे Symbol, स्टार Symbol आया। ये सभी किसका काम है, क्योंकि आप excel ऑप्शन में जाके ये सभी आप कर सकते हैं, Proofing में जाके Auto Correct Options में, ठीक है, Auto Correct Options में आप जाओगे तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे ये नया टेबल आ रहा है और यहाँ पे आप रिप्लेस विथ करेंगे तो ऑटोमेटिक जो है सारा कुछ आ जाएगा, ठीक है। तो ये सब बातें थी Auto Correct Options की, और हमने सीखा इसमें किस तरह से जो है Auto Correct Options में Insert करते हैं Symbol को, और Symbol को कितने मेथड से यूज कर सकते हैं, और आप ऑटो करेक्ट किस कैसे करते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, और कुछ डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, और ठीक है, जैसे मैं इसमें क्या बताया, स्टार एस टी ए आर लिखा, तो स्टार लिखने के बाद क्या, इंटरफेस करने के बाद आपको जो है स्टार मिल रहा था, ठीक है। तो कुछ मिलते हैं कुछ न्यू ट्रिक न्यू आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।